हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हम चैप्टर नंबर टेन के important question MPBoard class tenth वाले बच्चों के लिए, ठीक है। तो मैंने क्लास वन से लेकर एट तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल दिए हैं और चैप्टर नंबर नाइन तो आपको पता है हट चुका है, इसलिए चैप्टर नंबर हम टेन करने वाले हैं, ठीक है। तो न्यू स्टूडेंट हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तो जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स को, जिससे उनकी भी काफ़ी हेल्प हो सके, ठीक है ना। तो शेयर करना ना भूलें, हेल्प करना ना भूलें, ठीक है ना। तो आपको पता है जैसा कि मेरा भी न्यू न्यू चैनल है, तो प्लीज़ प्रमोट करें मेरे चैनल को और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें, ठीक है। तो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास टेंथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बहुत ही कम क्वेश्चन देने वाले उसमें से आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे, वो चार ही करने हैं आपको, ठीक है। बेस्ट फाइव क्वेश्चन चल रहे हैं, बस में से मैं आपको चार ही क्वेश्चन देने वाला हूँ, ठीक है। तो करते हैं स्टार्ट। एक क्वेश्चन आएगा तो पहले मैं पहला जो क्वेश्चन देने वाला आपको, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 99% आने के चांस इस क्वेश्चन के हैं जो आपको लिखी दिखी मिल रही बोर्ड पर, ठीक है। फिर भी हम एक परसेंट मान के चलते हैं कि और कुछ क्वेश्चन लगाने पड़ेंगे, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। कराता हूँ ये करके। तो फर्स्ट क्वेश्चन इज आपकी थ्योरम है टेन पॉइंट टू, जो थ्योरम है आपकी टेन पॉइंट टू, इसको हम अच्छे से करने वाले हैं। तो करते हैं फर्स्ट थ्योरम हम। तो थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लगभग हर साल आती है। तो क्या है थ्योरम, आप इसको रीड कीजिए अच्छे से। क्या है, the length of tangent drawn from an external point to a circle are equal. तो हमको ये बात प्रूफ करनी है। हिंदी मीडियम वाले बच्चों ध्यान से सुनते जाना, मैं इसकी हिंदी करते जाऊंगा, आप ध्यान से बस सुनते जाना, है ना। तो क्या है, बाह्य बिंदु से वृत्त पर, मतलब एक सर्कल है, पहले इंग्लिश मीडियम वाला समझो। Prove that the length of tangents drawn from an external point, मतलब एक सर्कल है, उसके बाहर एक पॉइंट है P। अगर पॉइंट P से हम दो टेंजेंट ड्रॉ करें, टेंजेंट क्या होती है बच्चों, ऐसी लाइन जो सर्कल को एक पॉइंट पर टच करे। तो इस पॉइंट को हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट और इसको बोलते हैं टेंजेंट। तो किसी सर्कल की कितनी टेंजेंट होती हैं, बाहर से दो टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं। हमको प्रूफ ये करना है कि वो कैसी होती हैं, इक्वल होती हैं। तो length of tangent, length of tangent from an external point P to a circle are equal. तो हमें प्रूफ ये करना है कि टेंजेंट ड्रॉ की गई हैं, उनकी लंबाइयां बराबर होती हैं। हिंदी मीडियम वाले समझो, वृत्त के बाहर बिंदु से, ये बाहर बिंदु हो गया, जो दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, स्पर्श रेखा खींचते हैं, उनकी लंबाइयां क्या होती हैं, बराबर होती हैं। ये बात हमको प्रूफ करनी है, ठीक है। तो हमने डायग्राम बना लिया है। तो एक तो सिंपल सी फॉर्मेलिटी है कि लिखेंगे a circle with centre O, एक circle with centre O, P Q and P R are two tangents drawn from an external point P to a circle. Hindi में लिखेंगे ओ केंद्र वाला एक वृत्त है जिसकी दो स्पर्श रेखाएं पी क्यू तथा पी आर जो बाह्य बिंदु पी से खींची गई हैं, किस पर, सर्कल पर, वृत्त पर।
टू प्रूफ सिद्ध करना है पी क्यू बराबर पी आर, पी क्यू बराबर पी आर। कंस्ट्रक्शन क्या किया है हमने, रचना क्या की है, ओ को क्यू से मिलाया, पी से मिलाया है और ओ को आर से मिलाया गया है। तो प्रूफ बहुत सिंपल है, अगर आपने कांग्रेस रूल पढ़े हुए हैं तो बहुत ही सिंपल प्रूफ है इसका, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो। तो हमें पता है, आप सबसे पहले इसकी कब प्रूफ होगी, जब आप थ्योरम 10.1 पढ़ लेंगे। तो 10.1 थ्योरम ये कहती है जो रेडियस होती है, त्रिज्या होती है, रेडियस होती है, वो टेंजेंट पर क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर होती है। क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर होती है। लिख दिया मैंने, we know that tangents of a circle is perpendicular to its radius at point of contact. कहां पर, स्पर्श बिंदु पर। तो जो रेडियस होती है वो टेंजेंट पर क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर होती है। तो यहाँ 90 का बनेगा और यहाँ पर भी कितने का बनेगा, 90 डिग्री का बनेगा। तो मैंने एंगल लिख दी इक्वल टू 90 डिग्री। अब ये क्यों कर रहे हैं मैं बताता हूं आपको। हमें इस ट्रायंगल को, ये दिख रहा है ये वाला ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल, ओ क्यू पी या ओ पी क्यू, और इस ट्रायंगल को हमको क्या करना है, कॉन्ग्रुएंस प्रूफ करना है। कॉन्ग्रुएंस प्रूफ करने के लिए आपको तीन चीज पता होना चाहिए, S A S, S S S और ए एस ए। दो साइड एक एंगल मिल जाए या तीन साइड मिल जाए या दो एंगल एक साइड मिल जाए, तो हम किस दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंस प्रूफ कर सकते हैं। ठीक है, तो कॉन्ग्रुएंस रूल ये कहता है कि तीन को प्रूफ करके बता दो, बाकी सब प्रूफ ले जाओ। ओके, तो करते हैं। देखो सबसे पहले क्या कर, तीन चीज ढूंढनी है हमको। तो क्या ढूंढा हमने कि ओ क्यू ओ आर के बराबर है। क्यों बराबर है, क्योंकि रेडियस है, त्रिज्या है, किसी सर्कल की रेडियस तो इक्वल होती है। तो ओ क्यू बराबर ओ आर हो गया, ओ पी बराबर ओ पी, मतलब ये साइड इसके बराबर हो गई, ये आपस में बराबर है क्योंकि ओ पी जो साइड है ना, ओ पी दिख रही है आपको, ये ऊपर वाले ट्रायंगल में भी है, नीचे वाले ट्रायंगल में भी है, तो वेनिश्ड है, कॉमन है, तो ये तो आपस में बराबर होगी। और ये वाला एंगल इस वाले एंगल के क्या है, बराबर है, अभी हमने प्रूफ किया है, मतलब ये 90 का, ये भी 90 का है। तो हमने देखा, हमने तीन बातें प्रूफ कर दी हैं, तो ये दोनों ट्रायंगल कैसे हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंस हो जाएंगे। किस प्रॉपर्टी से, दो साइड और एक एंगल, यानी कि S A S congruence rule से। तो जब हम दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंस प्रूफ कर देते हैं तो उसकी बची हुई चीज भी आपस में क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती है। तो हमें सिर्फ किससे मतलब है, ये वाली साइड से और इस वाली साइड से। तो लिख देंगे पी क्यू बराबर क्या होगा, पी आर होगा, किससे, by C P C T से, corresponding parts of congruent triangle. ठीक है, तो बस इतना सा इसका प्रूफ था। तो बहुत अच्छे से कर रहे हैं ना इसको बच्चों, 99% ये क्वेश्चन आने वाला है। ठीक है, 1% के जो चांस हैं जो बचे भी रहा है वो मैं अभी मैं आपको करा देता हूँ। ठीक है, तो इसको नोट कीजिए अच्छे से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आपको कराता हूँ।
चलिए बच्चों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, ये है आपका एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर 4। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। क्या है? Prove that tangent drawn and at ends of diameter of a circle are parallel. मतलब एक सर्कल है, उसका ये डायमीटर है पी क्यू, सेंटर से जाता हुआ, अगर इस पी डायमीटर के जो एंड्स हैं, ये दिख रहे हैं आपको एंड्स, अगर इस पर हम एक लाइन ड्रॉ करें, टेंजेंट ड्रॉ करें, मतलब इसको टच करते हुए ऐसे, इसको टच करते हुए ऐसे, तो वो क्या होती है, टेंजेंट पैरेलल होती हैं। इस बात को हमें प्रूफ करना है। तो वही सिंपल सा तरीका बताइए तो मैं आपको। Let a circle with centre O and P Q is the diameter, ये तो मैं गिवन लिख दिया, वो फॉर्मेलिटी वाला काम है। A B and C D are two tangents drawn and ends of P Q, पर याद अच्छे से करना, बहुत अच्छे से, ठीक है, भाषा को, पूरी लैंग्वेज को। नंबर है सबके, डायग्राम का, गिवन का, ये सबका नंबर्स होते हैं बाकायदा, ठीक है। टू प्रूफ, प्रूफ क्या करना हमें, A B is parallel to C D, A B parallel to C D, बहुत सिंपल सा प्रूफ है, बहुत ज़्यादा। अब ये बताओ, अभी हमने पढ़ा था जो रेडियस होती है, यहाँ से यहाँ तक क्या होगी रेडियस, तो रेडियस टेंजेंट पर क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर होती है। रेडियस टेंजेंट पर क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर होती है, है ना। तो मैं लिख दिया है वही, we know that tangents of a circle is perpendicular to its radius at point of contact, ठीक है। अब ये बताओ, इसको बहुत सारे तरीके प्रूफ करने का, जैसे मैं आपको ये बताऊं पहले, जैसे लाइन पैरेलल होती हैं, लाइन पैरेलल होती हैं तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल क्या होते हैं, बराबर होते हैं, होते हैं ना, जेड बनता है जैसे ये एकांतर अंतःकोण हिंदी बोलते हैं। जब लाइन पैरेलल होती है तो interior angle, alternate interior angle बराबर होते हैं, लेकिन अगर हमको लाइन प्रूफ करना होता है तो हम ये सिद्ध कर दें कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर हैं, मतलब अगर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर हैं तो लाइन पैरेलल हो जाती हैं, ठीक है ना। तो वही हम काम इसमें करने वाले हैं। तो मैं लिख दिया है कि OP perpendicular AB, OP AB के परपेंडिकुलर होगा और OQ भी CD के क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो इसका मतलब एक दोनों एंगल कितने के होंगे, 90 के, ये भी दोनों एंगल कितने के होंगे बच्चों, 90 के। तो OPA, OPA ये एंगल 90 का लिया मैंने, और मैंने OQD ये एंगल 90 का लिया है। तो जब ये एंगल बराबर हो गए, देखो क्रॉस, देखो यहाँ बनना है जेड बनना है, देखो ऐसे ऐसे जेड बनना है, तो ये एंगल इसके क्या हो गया बच्चों, बराबर हो गया। तो लिख दिया मैंने कि angle OPA equal to angle OQD equal to 90 degree. कौन सा एंगल है ये, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल जब बराबर हो जाते हैं तो लाइंस क्या हो जाती हैं बच्चों, पैरेलल। दैट्स इट, बस, ठीक है। तो इतना ऐसा करना था आपको, तो हमारा ये प्रूफ हो गया, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, फिर मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन कराता हूँ। चलिए बच्चों हम देखते हैं, दो क्वेश्चन और हैं, मैं आपको करा देता हूँ, इंपॉर्टेंट है और आने लायक हैं, ठीक है। तो वो क्वेश्चन है आपके एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर 6 और क्वेश्चन नंबर 7, ठीक है। आप तो निकाल लीजिए, ठीक है। उस क्वेश्चन को रीड कीजिए अच्छे से। क्या है, The length of tangent from a point A at a distance of 5 centimetre. Question बहुत अच्छे समझना, बहुत सिंपल है। एक सर्कल है, ठीक है ना, वो ये कह रहे हैं the length of tangent from a point A, point A है कहीं बाहर, at a distance of 5 centimetre from the centre, जिसकी सेंटर से डिस्टेंस कितनी है बच्चों, 5 centimetre of the circle is 4। मतलब सेंट पॉइंट जो ए है उसकी जो टेंजेंट है एक, वो कितनी डिस्टेंस पर है, 4 सेंटीमीटर पर है। और सेंटर से बच्चों कितना है, सेंटर से बच्चों कितना है वो 5 सेंटीमीटर पर, ठीक है ना। तो find the radius of the circle. तो हमको क्या निकालना है, ओपी निकालना है। सर रेडियस क्या होती है, ओ से पी तक ही तो होगी, और जो रेडियस होती है वो टेंजेंट पर क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर होती है, ठीक है ना। हिंदी मीडियम देखो, आपके जब एग्जाम में सवाल आए तो आपको ना समझ में आए तो कृपया करके हिंदी मीडियम वाले क्वेश्चन को भी अच्छे से पढ़ना, वो उसमें लिखा हुआ है, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। एक बिंदु ए से जो वृत्त के केंद्र से 5 सेंटीमीटर दूरी पर है, एक बिंदु ए है जो वृत्त के केंद्र से, सेंटर से 5 सेंटीमीटर दूरी पर है, इतनी भाषा तो समझ में आती है। वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 4 सेंटीमीटर है, साफ साफ हिंदी में लिखा हुआ है। स्पर्श रेखा यानी कि टेंजेंट, इसकी लंबाई कितनी है बच्चों, 4 सेंटीमीटर है। तो हमको क्या फाइंड करना है, रेडियस फाइंड करनी है। तो क्या लिखेंगे, ये आपको डायग्राम बनाना है सबसे पहले आपको, फिर लिखना क्या है सबसे पहले कि एक ऐसे पूरा पहले बात तो सबसे पहले ये लिखना, a circle with centre O, A P equal to 4 centimetre is the tangent. क्या लिखोगे, ऐसे लिखोगे tangent O A equal to 5 centimetre. फिर लिखोगे वी नो दैट, क्या वी नो दैट, एक ही बात we know that O P is perpendicular A P, मतलब जो ओ पी मतलब जो रेडियस होती है वो टेंजेंट पर क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर। तो बताओ ये कौन सा ट्रायंगल बनेगा बच्चों, राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा, समकोण त्रिभुज बनेगा। तो जो राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसके सामने वाली साइड को क्या कहते हैं अपन, हाइपोटेनियस। तो ओ ए क्या हो गया, हाइपोटेनियस, ये हो गया बेस और ये क्या हो गया, परपेंडिकुलर। तो हमको फाइंड क्या करना है, रेडियस यानी कि परपेंडिकुलर फाइंड करना है। कुल मिलाकर पाइथागोरस थ्योरम लगने वाली है, ठीक है ना। तो लिखेंगे हम in triangle O P A by Pythagoras theorem. आया समझ में ना, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे इसमें। लगाने के बाद क्या लिखना है आपको, O A square equal to O P square plus A P square, H square hypotenuse का square equal to O P square plus A P square, है ना, ये होती है ना H square equal to P square plus B square, ठीक है। तो आपको ये नहीं लिखना है, ये लिख देना है। ओ ए कितना है, पाँच सेंटीमीटर, तो पाँच का स्क्वायर। ओ पी बच्चों हमको निकालना है, ए पी कितना है, चार स्क्वायर, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, चार का स्क्वायर सोलह, यहाँ के कैसा हो जाएगा माइनस का, यहाँ क्या बचेगा बच्चों ओ पी स्क्वायर। तो ओ पी कैसे निकालेंगे बताओ, स्क्वायर हटाएंगे, यहाँ पर क्या आएगा स्क्वायर रूट, और पच्चीस में सोलह गए तो कितना बचता है बच्चों नाइन, तो ओ पी कितना आएगा तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो लिख देंगे therefore, therefore radius of, radius of a circle is three centimetre, ये आंसर हो गया। सिंपल से क्वेश्चन था ना, ठीक है। तो नेक्स्ट निकालो क्वेश्चन नंबर सेवन। कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं आपको सॉल्व कर दूंगा, है ना। और हाँ बच्चों एक बात और है, आ, ये seven eight nine eight four double five seven one five ये व्हाट्सएप ग्रुप है, इस पर आप मैसेज करके आप अपना roll number, roll number, class name आप सेंड करेंगे मुझे, तो मैं आपको ग्रुप में ऐड कर लूँगा। अगर कुछ होता है तो मैं आपको बताऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ लिंक्स, कुछ नोट्स मैं आपको सेंड कर दूंगा, प्रोवाइड करवा दूंगा। एग्जाम से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आएगी तो मैं भी वो अभी आपको दिलवा दूंगा, ठीक है ना। तो आप इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कीजिए, अपना नाम सब कुछ सेंड कीजिए, तो मैं आपको ग्रुप में ऐड कर लूँगा, ठीक है। इसके बाद चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट, बहुत ध्यान से समझना क्या है। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन ही है जो मैंने अभी सिक्स कराया, एक सेवन और है। क्या है, two concentric circles are of radii five centimetre and three centimetre. दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल उनको बोलते हैं जो एक ही पॉइंट पर रखकर दो सर्कल जब बनाए जाते हैं तो उनको बोलते हैं हम कॉन्सेंट्रिक सर्कल, यानी कि ऐसे सर्कल्स जिनका सेंटर एक ही होता है। जैसे ये रख के बना दिया, फिर डिस्टेंस बढ़ाकर एक रख के और बना दिया, जिनका सेंटर एक ही होता है, ठीक है। तो दो सर्कल हैं जिसकी छोटे वाले की रेडियस तीन है, बड़े वाले की कितनी रेडियस है, पांच है। फाइंड क्या करना है, अब बहुत ध्यान से सुनना बच्चों। Find the length of the chord of the larger circle, मतलब बड़े सर्कल की कॉर्ड। कॉर्ड क्या होती है, जब हमको ये ऐसे लाइन खींच देते हैं कहीं भी अंदर सर्कल के अंदर, उनको हम क्या बोलते हैं बच्चों, कॉर्ड। चाहे कैसे भी खींच दो, इन सबको क्या बोलते हैं बच्चों, कॉर्ड बोलते हैं। लेकिन कैसी कॉर्ड, सवाल पढ़ो।
Find the length of the chord of the larger circle. जो लार्जर सर्कल है उसकी क्या होगी, कॉर्ड होगी, which touches the smaller circle. मतलब एक ऐसी कॉर्ड लेनी है जो छोटे सर्कल को तो टच करे और बड़े सर्कल की क्या हो, वो कॉर्ड हो। तो हम ऐसे बना लेते हैं इसको, ये लो, ठीक है। तो मैंने मान लिया ए बी, ये क्या है, कॉर्ड है, किसकी, बड़े सर्कल की, और छोटे सर्कल को टच कर रही है। ये अपना सेंटर हो गया, मैंने इस पर डाल दिया, ये इसको ज्वाइन कर दिया, ये है आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो मैंने ओपी को मिला दिया। क्यों मिलाया है आपको पता है, सर्कल में कैसे क्वेश्चन आते हैं कि ओपी इस पर क्या होगा बच्चों, परपेंडिकुलर होगा। लाइन सही नहीं मिली है, आप अच्छे से बना लेना, ठीक है। क्या होगा बच्चों, परपेंडिकुलर होगा, इसका हम यूज करेंगे। अब हमको निकालना क्या है, लेंथ ऑफ कॉर्ड, हमें ए बी की लंबाई पता करनी है, ठीक है। तो इसके लिए कैसे करेंगे ये बताओ, ये क्या है, रेडियस है ओपी, कौन से सर्कल की, छोटे सर्कल की। तो ये कितनी दी गई है, तीन सेंटीमीटर। अगर मैं ओ को ए से मिला दूं तो ये पांच सेंटीमीटर हुआ कि नहीं होगा बताओ। क्यों, सेंटर से बड़े सर्कल को ज्वाइन किया जाएगा तो पांच सेंटीमीटर रेडियस ही तो होगी। अगर आप ओ ए से मिला को मिलाओगे तो भी पाँच होगा, ओ बी से मिलाओगे तो भी पाँच होगा। तो मैं एक साइड कर रहा हूं। तो ये बताओ ये राइट एंगल ट्रायंगल हुआ कि नहीं हुआ, ये वाला ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। तो ये हाइपोटेनियस, ये परपेंडिकुलर, ये क्या निकालना है हमको, बेस। किससे निकालेंगे, पाइथागोरस थ्योरम से। और आपको पता होना चाहिए जब सेंटर से कॉर्ड पर परपेंडिकुलर डाला जाता है तो इसको ये हाफ हाफ करता है, ठीक है। क्लास नाइन्थ की थ्योरम में आपको याद होनी चाहिए क्या, perpendicular from the centre to the chord bisect the chord. Centre से, सेंटर से अगर कॉर्ड पर परपेंडिकुलर बनाया जाता है तो एपी किसके बराबर होता है, बीपी के। तो हमारे पास एपी जितना भी आएगा उसका दोगुना करके क्या आ जाएगा, एबी आ जाएगा। इधर क्लियर? चलो तो करते हैं इसको। तो डायग्राम आपको देख लिया, फिर लिखेंगे इसमें, लिखेंगे two concentric circle with centre O. Writing थोड़ी सी गड़बड़ी हो जाए तो आप मैं बोलता जाना लिखते जाना, with centre O and radii, radii are three centimetre and five centimetre. फिर लिखेंगे इसमें A B is the chord of larger circle which which touches the smaller smaller circle. Okay, इतना लिख दिया। फिर हम जानते हैं कि यहाँ लिखेंगे we know that, we know that, we know that क्या कि OP is perpendicular, OP is perpendicular AB। जो रेडियस होती है वो टेंजेंट पर क्या होती है बच्चों, परपेंडिकुलर होती है। तो लिखेंगे in triangle OPA by Pythagoras, Pythagoras theorem क्या होगा, OA का square hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square. ठीक है, तो OA कितना है 5 का स्क्वायर, OP कितना है 3 का स्क्वायर प्लस AP स्क्वायर। तो AP बच्चों क्या आएगा 25 माइनस नौ बराबर 16, तो AP बराबर क्या आएगा अंडर रूट सोलह, तो AP बराबर क्या आएगा 4 सेंटीमीटर। सिंपल, ऐसा में पाइथागोरस थ्योरम लगा रहे हैं, बचपन से लगाते हुए आ रहे हो। अब AP कितना आ गया 4, तो 4 का दुगना कितना हो जाएगा 8, तो लिख देंगे लास्ट में so length of chord AB equal to two into A P, यानी कि two into four equal to eight centimetre. बस आंसर हो गया। सिंपल सा क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट भी था। तो आपको क्या करना है, ए पाइथागोरस थ्योरम लगाना है क्योंकि 90 डिग्री एंगल बना है। फिर आपको ये बेस निकाल लेना है, ठीक है। बेस निकालने को उसका क्या कर देना है, दुगना कर देना है। डायग्राम याद होना चाहिए बस, और कुछ नहीं है। तो मैंने 4 निकाल लिया है, तो 4 का दुगना कितना कर दिया, 8 कर दिया, ठीक है। तो इसी के साथ चैप्टर नंबर 10 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समाप्त होते हैं। 4 क्वेश्चन दिए आपको, 4 ही करने हैं, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं बचे हैं, आ, मैं आपको 2-3 दिन के अंदर, 3 दिन के अंदर लगभग पूरा सिलेबस आराम से करवा दूंगा, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 10 अच्छे तक अच्छे से लगाओ। फिर हम नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे, चैप्टर नंबर 11 या 12 या 13 और 14 जो भी आ सकता है, तो आप इनको अच्छे से रिवाइज कीजिए, ठीक है।